अपनी फैमिली को अच्छा फ्यूचर देने के लिए आदमी हमेशा पैसो के बीचे भागता रहता है पर अगर इस भागदोड में फैमिली बरबात हो जाए तो फिर क्या होगा हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको नेस्ट ये 2020 की एक हॉलिवड ड्रामा मूवी एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ ये मूवी हमें बहुत ही ब्यूटिफुल सा मैसेज देखा जाती है तो अन तक इस वीडियो को ज़रू देखेगा तो भी नग्स देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गारेक्टर रोरी को देखते है रोरी बहुत सालों पहले इंगलंड चोड़कर अमेरिका आया हुआ था रोरी एक स्टार्ट ब्रोकर है वो अपने काम में बहुत ही अच्छा था इस वज़े से वो बहुत ही रीच था आजकल उसके नियॉयोक के आफिस में कुछ प्रॉलम चल रहे थे तो इस वज़े से शायद उसके पैसे आना बंद हो जाएगा तो इस वज़े से वो वरीड था उसने फिर से अपने इंगलंड के आफिस में कॉल लगया और उसे जॉब देने के लिए फिर से वापस लेने के लिए रेडी थे ये फोन कॉल पर वो बात करता है इसके बाद उसने अपने वाइफ को उठाया अपनी वाइफ के साथ उसके दो बच्चे भी है, एक बेटी और एक बेटा इनकी फैमिली बहुत ही प्यूटिफूल थी, सब कुछ बहुत ही सही चल रहा था रोरी अपने बच्चों के साथ एक साथ ब्रेकफास्ट करता, उन्हों स्कूल छोड़ देता उसके वाइफ ऐलिसन को होर्स राइडिंग का बहुत शोग है, तो इस वज़े से एक जगा बर हो होर्स राइडिंग टीचिंग का काम करती है ये पूरी फैमिली एक दुसरे को बहुत सारा टाइम देती है रोरी को अभी अभी ये उपोरिशनिट आए तो अलिसन से एक दिन वो बात करता है उस कहता है, आज कल मेरे पास तो पैसे है, पर थोड़ी देर में ये पैसे आना बंद हो जाएगा मुझे फिर से इंगलंड जाना है, वैसे भी रोरी की मदर इंगलंड में थी रोरी कहता है, मुझे बहुत बड़ी opportunity मिलिया अगर मैंने इसका सही से फाइदा उठाया, तो पूरी लाइफ में हमें कुछ भी करने की जरूत नहीं पड़ेगी ये सब बात सुनकर एलिसन भी इस पर सोचने लग जाती है इसके बारे में उसने अपनी मदर से बात की, इसकी मदर कहती है बहुत सारे लोग को कंट्री छोड़ कर जाने का कभी भी चांस ने मिलता तुम्हें जाना चाहिए, अपनी लाइफ एंजॉय करनी चाहिए वेसे भी वो सही कह रहा है, वो इसकी मदर भार रहती है शायद इस कंट्री में वो अकेला फिल करता है एलिसन को भी अपनी मदर को छोड़ कर जाना जरा बुरा लग रहा था वो मजा करती है, मैंने कवी इमेजीन नहीं किया था कि मैं तुम्हें भी मिस करूँगी एक नटकट बच्ची की तरह इसके बाद अलिसन और बच यहीं इंग्लेंड आके रोरी अल्डेडी वहाँ पर पहुँच गया था और एक पैलेड जैसा घर उसने अल्डेडी रेंड कर लिया है वो उक्साइटेड होकर सारा घर उन्हें दिखाता है यह एक्च्छल में बहुत जादा बड़ा था यही बात अलिसन उसे बताती है रोरी कहता है तुम्हें वरी करने की कोई भी जरूरत नहीं है जरा आगे तो देखो यहाँ पर बड़ा सग्राउंड है यहाँ पर तुम खुद की होस राइडिंग कर सकती हो खुद की एकेडमी खोल सकती हो रोरी ने एलिसन को एक रोब भी गिव्ट दिया इसके बाद नेक सेन में रोरी को उसके आफिस में हम देखते है जिस तरीके से रोरी डारेक्ली क्लाइन से बात कर रहा था यह उसके बोस को बहुत अच्छा लगा बोस फिर उसे एक इंपोर्टन मीटिंग में लेकर गया इसमें रोरी कहता है अमेरीका में हर लोग ऐसा वानता है को कुछ भी पा सकता है यह बड़े सबने देखते है हमें इंगलेंड में भी यही सबने लोगों को दिखाने है इस कंट्री को हमें आगे लेकर जाना है यह जो रोरी का माइंड से चेंज हो गया था यह कंपनी को बहुत अच्छा लगा रात में सारी फैमिली मिलकर डिनर करते बच्चों को अपने स्कूल में एड़ेस होने के लिए ज़रा टाइम लग रहा है रोरी अपने बेटे बेंजमिन से बुच्छता है तुम्हें स्कूल कैसा लग रहा है बेंजमिन कहता है कि ठीक है पर रोरी ने का कि वो यहां का बेस्कूल है रोरी इस पर बहुत ही प्राउड था अगली दिन रोरी ने एलिसन के लिए परसनेल होर्स बाई करकर लाया एलिसन अब बहुत कुछ थी एक साथ इंटिमेट हो जाते है आज रात फिर ये दोनों पार्टी पर गए पार्टी में जब भी रोरी जिससे भी बात करता है तो बहुत ही अमीर है इस तरीके से उसे जताने की आदज होती है उसने नियॉक में सब को सेल कर दिया था पर फिर भी ओ लोगों को कहता है कि मैं नियॉक में अपना पेंट हाउस हमेशा रखूंगा वो बहुत ही ब्यूटिफूल सीटी है ये सब बात है अलिसन को इसकी अच्छी नहीं लगती है पर फिर भी ओ इग्नोर करती है पार्टी में रोरी के बॉस ने अलिसन से बात की ये दोनों कपल्स के बारे में बात कर रहे थे रोरी का बॉस कहता है जब हम किसी से शादी करते हैं तो उनके अच्छा यूग के साथ उनकी बुराया भी हमें एक्सेप्ट करनी परती है एक की परसन में हम सारी चीज़ पर्फेक्ट नहीं पा सकते है आज कल के कपल सब कुछ एक की साथ पाना चाते है तो इसी वज़े से शाय डिवॉस इनका होता है एलिसन को लगता है कि एक पर्फेक्ट पार्टनर डिजार करना ये कोई गलत बात ने पार्टी से घर पर आने के बाद एलिसन रोरी से बात करती है कैदी कि यहाँ पर कितनी ज़ादा फॉर्मेलिटी करनी पड़ती है एलिसन को लग रहा था कि इंग्रेंट बहुत ही प्रिटेंशियस है न्यू यॉक में इस तरीके का प्रिटेंड लोग नहीं करते थे एलिसन हमेशे ज़रा लेट उठती है तो बच्चों को स्कूल में भीजने के लिए उज़रा लेट हो जाती है नेक्सिन में हम लिए थे कि रोरी अपने बॉस के पास आया हुआ था वो गयाता है मेरे पास एक बहुत बड़ी ओफर है एक न्यू यॉक की कंपनी से में बात कर रहा था वो अपनी फर्म बाई करने में बहुत जादा इंटरस्टेड है अगर ये डिल कंप्लीट होगे तो रोरी को इससे बहुत सारे पैसे मिलेंगे उसे फिर से कभी भी काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके लिए बहुत ही एक्साइटेट था और अपने बॉस को बहुत ही अच्छे अच्छे चीज़े बताता है बॉस कहता है क्या तुम्हें कंपणी सेल करने के लिए यहां आये थे रोरी कहता है कि तुमने मुझे हायर किया क्योंकि मैं तुम्हें प्रॉफिट कमा कर दे सकूँ बेस्ट वे कंपनी सेल करना ही है बॉस को भी आइड़ा अच्छा लगा था तो ये मीटिंग में गरा सेट करते है आज रात रोरी ने अपने फ्रेंड्स के साथ मेल कर सेरिवरेट किया एलिसन के होस राइडिंग के जगा पर एक स्टेबल बन रहा था पर वो बनाने वाले वर वरकस ने कहा कि हमें कोई भी पैसे नहीं मिले है जो चेक हमें रोरी ने दिया था यह बाउंस हो गया है एलिसन को बहुत ही आजीब लगा इसके बाद वो जाकर बैंग अकाउंट चेक कर दिया है तो उसमें सिफ 600 डॉलर्स थे इसके बारे में उसने रोरी से बात की रोरी क मिलने वाला है कुछ भी वरी मत करो रात में उसका मूर ठीक करने के लिए उसे बाहर डिनर करने के लिए लेकर गया अलिसन कहती कि अगर सर्शूश में तुमारे बास इतने सारे पैसे आने वाले है तो मैं कुछ भी और कर सकती हो उसने बहुत ही expensive champagne order की रोरी को हमेशा लगत है कि अलिसन को champagne के बारे में कुछ भी पता नहीं है पर वो कैसी भी हो फिर भी वो पूरी बोटल बाय कर लेती है अगली दिन रोरी ने अलिसन से कुछ पैसे मांगे अलिसन ने उसे चुपा कर रहे थे तो रोरी को रूम के बाहर जाने के लिए गयती है रोरी को इस पर गु दिया अलिसन डिस्टब होगी वो जल्दी से भागते भागते जाकर एक पास के फार्म के फार्मर को लेकर आ दिया फार्मर ने का यह बहुत ही जादा बिमार है इसे हमें मारना पड़ेगा वो फिर हॉस को जादा तकलीफ ना हो इसलिए उसे शूट कर देता है अलिसन अपनी कंपनी जिस तरीके से क्रियेट के थी उसकी लेगसी को वो न्यू कंपनी पूरी तरीके से मिटा देती यह उसे नहीं चाहिए था इस बात पर रोरी बहुत ही गुस्सा हो जाता है वो कहता है कि तुम एसा कैसे कर सकते हो बोस कहता है कि तुम सिर्फ पैसों के बारे म memorial दिया आज पूरी रात रोरी घर पर नहीं आया था अगली दिन अलीसन अपने होस को बड़ी कर देती है हम देखते हैं कि रोरी अपनी मदर के पास आया था बहुत साल हो चुके पर रोरी ने अपनी मदर से कोई भी contact नहीं रगा था उसकी मदर को ये भी नहीं पता कि रोरी ने शादी की है उसकी बच्चे भी है वो अपनी फैमिली की फोटो दिखाता है वो अपनी मदर को कह रहा था तुम अगर चाहो तो हमारे पास आकर रह सकती हो उसकी मदर ने कहा कि मुझे अब तुमारे बारे में कुछ भी पता नहीं है वो डारेक्टली उसके साथ आकर नहीं रह सकती वो फिर भी इसके बारे में सोचने वाली है रोरी अपनी मदर पर जारा गुसा हो गया था क्योंकि अपनी लाइफ में अपनी मदर को इन्वाइट कर रहा था पर इतने सालों बात कोई भी कॉन्टेक्ट ना रखी हुए वो ऐसा कुछ भी कर नहीं सकता घर पर आने के बाद ऐलीसन रोरी पर बहुत जादा गुसा थी उसने फोन का भी बील पे नहीं किया था इस वज़े से कनेक्शन इनका टूट चुका है अलीसन अपने होस के बारे में उसे बताती है तो रोरी कहता है यह शायद उस आदमी ने मुझे फॉल्टी होस दिया अलीसन को सिंपती दिने के बावजुद उस आदमी पर ही गुसा हो गया अलीसन ने अल्रेडी उस होस को बरी कर दिया था तो इस पर भी ओ गुसा हो जाता है रोरी कहता है मैं उस पर टेस्ट कर सकता था जिस आदमी ने मुझे फसाया है उस पर मैं केस कर सकता हूँ ये हॉस फाइट हॉजन डॉलस का था रोरी को सिर्फ पैसो की पड़ी थी तो इस बात पर एलिसन के साथ उसका जगड़ा हो जाता है कुछ से मैं अलिसन के थी है कि तुम्हारा प्रावलम क्या है तुम्हें एक बहुत ही पूर लड़के थे और अब रीच होने का सिर्फ प्रिटेंड करते हो रोरी कहता है कि अफकोस मैं वैसा हूँ ये जो सारी चीजे मेरे पास है इस पर मैं बहुत प्रावड हूँ इस सब कुछ में डिजर्व करता हूँ मुझसे मिलने के बाद तुम्हारी कोई भी आउकाद नहीं थी तो अपने डॉर्टर के साथ एक सड़े हुए अपार्मेंट में रह रही थी इसका मतलब है अलिसन की डॉर्टर ये रोरी की स्टेप डॉर्टर है बेंजामिन उसका एक्चुल वेटा था अलिसन बहुत हर्ट हो गए और उसे यहाँ से निकल जाने के लिए कहती है अगली दिन रोरी ने अपने फ्रेंड के साथ मेल कर एक अच्छे डील बर काम करना स्टार्ट कर दिया आज कल अलिसन के बास भी पैसे नहीं तो पास के फार्म में वो कुछ काम ले लेती है उसे बेंजामिन के स्कुल से कॉल आया तो बेंजामिन ने किसी को मारा हुआ था वो जब उसे लेने के लिए गई तो बेंजामिन रोने लगता है वो कहता है मुझे बड़े बच्चे बुली कर रहे थे अलिसन कहती है अगर तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा था तुमने मुझे क्यों नहीं बताया बेंजामिन कहता है, मुझे बता है कि तुमारे और फ्यादर की बीच में छगड़ा चल रहा था मैं तुमें और वी वरी करवाना नहीं चाहता था अलीसन उसे गले लगा लेती है गर में अलीसन की बेटी अपने ओल्ड फ्रेंड के साथ थी या अलीसन को अच्छा नहीं लगता पर उसकी बेटी उसका कुछ भी नहीं सुनती आजराद रोरी अपने क्लाइन के साथ डिनर के लिए अलीसन को भी लेकर जाता है इस डिनर पर भी हो जटा रहा था कि वो बहुत ही रीच है वो एक प्ले के बारे में बता रहा था अलीसन सब चीजों से तंग आ चुकी थी तो इस बात पर वो हज देती है कहती है मेरे हजबन ने कभी भी ठेटर में पाव भी नहीं रखा वो फिर गुसे में यहां से चली खे तो रोरी भी उसके पीछे आता है अलीसन उसे मिली नहीं पर क्लाइन अब उसके साथ काम नहीं करना चाहता था उसका फ्रेंड उसे समझाता है कि वो लोग सिर्फ मेरे साथ ही काम करना चाहते है इस बात पर रोरी बहुत ज़्यादा गुस्सा आ हो गया अलीसन गाड़ी लेकर चली जा चुकी थी तो रोरी को एक क्याब लेनी परती है क्याबी उसे बुछता है तुम काम क्या करते हो रोरी ने कहा कि मैं प्रिटेंड करता हो कि मैं अमेर हूँ क्याबी बुछता है कि ऐसा क्यों करते हो तो रोरी कहता है कि मुझे पता नहीं उसने कहा कि एक बार मेरे पास बहुत सारे पैसे थे वन मिलियन डॉलरस मुझे लगा कि ऐसे ही पैसे मेरे पास हमेशा आते रहेंगे पर अब मेरे पास कुछ भी नहीं कैवी बुछता है कि तुम्हारे बच्चे है रोरी ने कहा कि हाँ दो बच्चे है तो कैवी ने कहा तुम्हें लाइफ में और कुछ भी नहीं चाहिए सब कुछ खोने के बाद भी तुम्हारे पास बहुत सही चीज़े है हम इस वर्ल्ड में आएं तो हमारे बच्चों के लिए ही वो बुच्च था है कि क्या तुम अच्चे फादर हो रोरी ने कहा कि अफकोस मैं अच्चा फादर हूँ मैं कभी भी उन पर हाथ में उठा था उन्हें जो भी चाहिए यह सारी चीज़े लेकर देता हो क्या भी कहता है यह चीज़े तो बहुत ही बेसिक है इससे तुम अच्चे फादर नहीं बनते तुम्हें अब अपनी लाइफ को सही से ट्रैक पर लाना पड़ेगा एक जौब ले लो थोड़ी से पैसों के लिए तुम काम कर सकते हो पर फिर भी अपने फैमिली को तुम खो नहीं सकते है तुम्हें अच्चुली क्या चाहिए यह तुम्हें बता होना चाहिए रोरी को सही में उसे क्या चाहिए इसके बारे में कोई भी आईड़ा नहीं था कैवी ने अपनी कार रोकती और हो कहता है अब यहां से निकल जाओ उसे पता था कि रोरी के पास कोई भी पैसे नहीं है रोरी कहता है घर पर पोर्सनी के बाद में तुम्हें पे करता हो पर कैवी ने बात नहीं मानी रोरी को ऐसे ही चलते चलते घर पर जाना पड़ता है इसे के पैरलर में हम देखते हैं कि इनके बेटी ने घर पर अपने फ्रेंज के साथ मिलकर एक पार्टी रखी थी इस पार्टी में बेंजामिन बहुत ही जादा डर जाता है तो एक कोने में जाकर बेटा हुआ था सुबह ऐली संन ने घर को देखा तो पार्टी को जैसे बहुत जाधा डर्टी हो गया था वो जाकर बेंजीविन को ढूंती है तो बहुत ती डरा होा था उसने उसे सहारा दिया बाः ऐली संन ने अपने होस को बरी किया था तो उसके उपर की मिट्टी बाजू हो जाती है इस बाद से वो बहुत डिस्टर हुए वही पर बहुत रोई ये देखके उसकी बेटी भी उसे सहारा देती है बेंजाविन को घर पर लेकर आए उसके लिए ब्रेकफास बनाया थोड़ी देर में रोरी भी चलता चलता घर पर पहुच जाता है सारे लोग ब्रेकफास कर रहे थे रोरी ने कहा मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा उसके पास जो एक फैमिली है इसे ओक खोना नहीं जाता पर अभी भी उपैसों के बारे में बात कर रहा था के मैं ऐसा करूँगा हम यहाँ वर जाएंगे मैं अपनी खुद की कमपनी खुलूँगा यह सब बाते सुनकर अलेसन उसके पास जाती है उसे चेर पर बिठाती है और कहती है हमारे साथ ब्रेकफास करो अगर यह एक फैमिली की तरह चीज़ों को ट्रीट करेंगे तो सब कुछ परफेक्ट होगा रोडी जो भी यह सब ट्राय कर रहा था तो उसने भी अब फैमिली की किमत जान ली है वो किसी भी हलत में अपनी फैमिली को खोना नहीं चाहता अलीसन ने जिस तरीके से उसे ब्रेकफास के लिए इन्वाइट किया एक सहारा दिया जिससे उसने भी उसे माफ कर दिया उसकी बेटी भी उसे हक कर दिया यह फैमिली हमेशा एक दूसरे को सहार देकर सपोर्ट करते रहेंगे इसे के साथ पूरी family breakfast करते हुए एक beautiful से scene पर इस movie का end होता है ए movie हमें बता कर जाती है कि actual में life में important क्या है जो है हमारी family इसे एक message के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो please इसे like और comment ज़रूर करतीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आते रहता हूँ तो please चानल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिसे मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये